Take care, health is wealth कार्यक्रम में आपका स्वागत है और कार्यक्रम में आज हमारे साथ है Dr. Khushal Narnavare. Dr. Khushal Narnavare एक ऐसे डॉक्टर हैं, वैसे डॉक्टर होते तो सामाजिक ही है, लेकिन ये एक ऐसे डॉक्टर है कि जो अपनी सर्विस समाज में उत्स्फूर्त रूप से देते हैं। आपको बता दें कि डॉक्टर अंबेडकर होम्योपैथी एसोसिएशन और एक और ऑर्गेनाइजेशन है जैसे जिसको आप जानते हैं हिमपाम, इस, इसकी जो महाराष्ट्र इकाई है इसके वे पब्लिक रिलेशन ऑफिसर भी है और एक और डॉक्टरों का ऑर्गेनाइजेशन है orange city homeopath medical association, इसके भी आप एक मेंबर है। लेकिन इसके फाउंडरों में Dr. Khushal Narnavare इनका समावेश होता है। एक और बात आपको बता दें कि इस दौरान ये जितना कोरोना संक्रमण का ये संकट चलता रहा और इस संकट के बीच जो लड़ने वाले कोरोना योद्धा है, उन योद्धाओं में Dr. Khushal एक अग्रणी योद्धा के रूप में रहे हैं। आ, हम इस समय Dr. Khushal से जो ये बातचीत कर रहे हैं, ये बातचीत जो लॉन्ग कोविड मैनेजमेंट है, आ, वो मैनेजमेंट क्या और लॉन्ग कोविड में हम सब ने किस तरह का बिहेव रखना चाहिए, जिसको हम कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर कह सकते हैं, आ, ये कैसा होना चाहिए, इस पर हम बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब, कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
Thank you.
Doctor साहब, एक बात जो हम यहीं से शुरू करते हैं कि इस समय पूरी दुनिया कोरोना संक्रमण के संकट से गुजर रही है, उसके साए में है, लेकिन एक बात जो हमारे यहाँ बार-बार इस पर बातचीत हो रही है कि तीसरी लहर आने वाली है। तीसरी लहर दुनिया में चल रही है, ये खबरें तो है ही, लेकिन यहाँ भी तीसरी लहर आने वाली है और कई जगह पर कहाँ अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो रही है तो कहीं फिर से वही स्थिति है कि लॉकडाउन बना रहे, कहीं जगह बंदिशें हैं। आप कैसा सोचते हैं कि तीसरी लहर आ, क्या हो सकता है ये?
देखिए, अपने साइंटिस्टों का जो अनुमान है कि तीसरी लहर आने वाली है, लेकिन उन्होंने उन्होंने भी ऐसे कुछ कंफर्म नहीं कहा है कि आनी ही आने ही वाली है।
जी। हम्म, हम्म।
हो सकता है कि आए, लेकिन अगर आएगी तो वो ज़्यादा समय ले, लेगी। उनका जो कहना है साइंटिस्टों के हिसाब से करीब एक एक सौ चालीस दिन के आसपास वो थर्ड वेव रहने का चांसेस है।
क्या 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 इसे अनुमान कहा जाए?
अनुमान ही है इसको, तो कोई कंफर्मेशन तो अभी तक बोल नहीं सकते, और कोई साइंटिस्ट लोगों ने इसको ऐसी कंफर्मेटरी ये भी नहीं दिया है कि आने ही वाली है।
फ़िलहाल की कंडीशन अगर देखी जाए तो नागपुर में और ऑल ओवर महाराष्ट्र में, इंडिया की तो बात जानकारी उतनी नहीं है मेरे पास, लेकिन महाराष्ट्र और नागपुर में जो है केसेस काफ़ी कम हो गई है और अभी फ़िलहाल इनएक्टिव फेस में है।
जी।
वो एक्टिव फेस में जाएगा, डेल्टा डेल्टा वायरस के एक्टिव फेस में जाएगा कि नहीं जाएगा ये बता नहीं सकते, इसलिए वो कुछ कंफर्म नहीं बता बता पा वक्त की बात है, डेफिनेटली हो सकता है,
मतलब मतलब ये वक्त की बात है <laughs> कि आगे ऐसा हो सकता है। लेकिन जैसे दुनिया में हम लोग देख रहे हैं कि जिस तरह से थर्ड वेव जो चल रही है और उसका कुछ प्रभाव दिख रहा है, तो हमारे यहाँ भी ये, ये अनुमान है कि हमारे यहाँ भी ये वेव हो सकती है।
हो सकती है। कंफर्मेटरी किसी ऑथराइज लोगों की तरफ से या ऑथराइज चैनल की तरफ से नहीं आई है।
आ, क्या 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 मानते हैं आप कि इस वेव का प्रभाव अगर आ, कम करना हो तो सबसे पहली ज़रूरत क्या होनी चाहिए?
सबसे पहले ज़रूरत अभी तक जो गवर्नमेंट और सभी लोग बता रहे हैं कि social distancing, hand washing, hand scrubbing और कम से कम लोगों के साथ मिलना, मास्क पहनना, जो प्रिवेंशन अपने को फर्स्ट वेव और सेकंड वेव में बताया गया है वही अपने को थर्ड वेव में है लेना है। इसके साथ अपने को वैक्सीनेशन पे ज़्यादा जोर देना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने कम से कम समय में वैक्सीन हो, ये इसकी केयर लेनी चाहिए,
मतलब वैक्सीनेशन सबका होना चाहिए और जल्दी होना चाहिए।
होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
आ, आ, क्या एक ऑब्जर्वेशन है आपका दुनिया में कि जहाँ जहाँ पर वैक्सीनेशन हो चुका है वहाँ कोरोना का कितना प्रभाव मिल रहा है?
देखिए, जहाँ जहाँ पे वैक्सीनेशन अच्छी तरह या अच्छे क्वांटिटी में वैक्सीनेशन हुआ है वहाँ पे थर्ड वेव आई नहीं, ऐसी बात नहीं, थर्ड वेव आई भी है, है लेकिन उसका प्रभाव बहुत कम रहा है और उसमें जिस मॉर्टेलिटी रेट बहुत कम हो गया है।
जी। अच्छा।
तो इसलिए इंडिया में भी अगर आती है थर्ड वेव तो उसके लिए इंडिया के लोगों ने उसके लिए रेडी रहना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेटेड अगर रहेंगे तो उसका प्रकोप जो है बॉडी पे वो कम से कम रहेगा।
जी। अ, लेकिन डॉक्टर साहब एक बात ये भी कही जा रही है कि जो लोग अभी दूसरी वेव में, पहली वेव में जो संक्रमित हुए थे और वहाँ से ठीक तो हो गए, लेकिन उनके पास कंप्लेंट्स बहुत हैं। क्या आप भी ऐसा महसूस करते हैं कि आपके पास पोस्ट कोविड के कुछ कंप्लेंट्स लेकर लोग आते हैं?
हाँ, आते हैं ना, ज़्यादातर वो आ, ऐसे लोग रहते हैं जो ट्रीटमेंट हो ख़त्म होने के बाद घर जाते हैं, डॉक्टर ने सात दिन की दस दिन की दवा लिख के दिए, उतनी कंप्लीट कर दिए और जिम्मेदारी ख़त्म, ऐसा उनको लगता है।
हाँ।
सच देखा जाए तो
तो आपका आप आपको क्या लगता है अगर मेडि, मेडिकल बैकग्राउंड के साथ अगर इस इस पूरी प्रक्रिया को देखा जाए तो आप क्या सजेस्ट करेंगे कि किस तरह का लोगों का बिहेव होना चाहिए या फिर इसके प्रति अप्रोच कैसा होना चाहिए?
कोविड होने के बाद जो कंटिन्यू ट्रीटमेंट लेनी पड़ती है वो at least six to eight week लेना पड़ता है और सबके लिए लेना ज़रूरी है।
अच्छा।
वो जो कोविड आपका माइल्ड कोविड हो, मॉडरेट कोविड हो या आप सीवियर इससे बाहर निकले हो, वेंटिलेटर या बाईपाप पे जाके बाहर निकले हो, सभी लोगों ने कम से कम छः से आठ हफ्ते उसकी ट्रीटमेंट कंटिन्यू लेना ज़रूरी है।
लोगों का ऐसे मानना रहता है कि यहाँ से अपन सात सात दिन की दस दिन की दवा डॉक्टरों ने लिख के दी है, that is sufficient, और उसके बाद वो फॉलोअप नहीं आते।
अच्छा।
जो फॉलोअप में नहीं आते उन्हीं लोगों में ये पोस्ट कोविड के सिम्टम्स ज़्यादातर देखे गए हैं और कॉम्प्लिकेशन, कोविड के कॉम्प्लिकेशंस, पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा देखे गए हैं।
आ, क्या ऐसा भी कुछ आप, आपके ऑब्जर्वेशन में है कि जो लोग एडमिट रहे, उन्होंने पूरा ट्रीटमेंट किया, लेकिन बावजूद इसके उनके पास लॉन्ग कोविड सिम्टम्स आ रहे हैं?
हाँ, जो जिन लोगों में कैसे ऑन एडमिशन ही या जब उनको पता चला तभी उनका सीटी स्कैन का स्कोर जैसे रहता है, सीटी स्कैन का स्कोर बहुत ज़्यादा था, वैसे लोगों को ज़्यादा दिन वेंटिलेटर पे ज़्यादा दिन ट्रीटमेंट लेना पड़ता है, उनके लंग्स बहुत कमज़ोर हो जाते कम, कमज़ोर हो जाते हैं और उनका ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बहुत कम हो जाती है। ऐसे पेशेंट को फिर घर में भी ऑक्सीजन होम ऑक्सीजन थेरेपी की ज़रूरत पड़ती है। कभी कभी कुछ कुछ पेशेंट को डेढ़ डेढ़ दो दो महीना घर में बाईपेप पे रहने की ज़रूरत पड़ती है।
तो ये स्थिति बनी रहेगी।
ये स्थिति बनी रहेगी।
आ, क्या आगे भी इसकी संभावना है कि लोगों को ये तकलीफ हो सकती है?
अब बीमारी सेम है तो वो चांसेस तो है, बनी है।
अच्छा, तो आगे अगर मान लीजिए कि थर्ड वेव में इन लोगों को बचना है तो ये, ये इन्होंने किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए?
सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो तो है वैक्सीनेशन।
अच्छा,
वैक्सीनेशन प्लस बाकी अभी सभी इसमें बता रहे हैं।
नहीं ये तो होगा, लेकिन जिन हाँ। लोगों को पहले कोरोना हो चुका है और जो कोरोना से बाहर आ गए उस संक्रमण से और कोविड नाइन्टीन से पूरी तरह उस डिसीज से बाहर निकल गए, लेकिन उसके बाद अभी जब जिस तरह से कहा जा रहा है कि फिर संक्रमण बढ़ेगा, और ऐसी स्थिति में उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए किस तरह की सावधानियों को रखना चाहिए?
हम्म। हम्म। हाँ, ये एक अच्छा पॉइंट है आपका। जो लोगों को कोविड हो चुका है उनका ये कहना है कि अभी मुझे तो कोविड हो चुका है, मैं, मेरे पास एंटीबॉडीज़ है, इम्यूनिटी मेरी डेवलप हो चुकी है, वो लोग वैक्सीन लेने में आनाकानी कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
ये उनके सबसे गल, गलत चीज़ है। कोविड होने के 45 डेज़ के बाद आप वैक्सीनेशन कर सकते हो और करना ही चाहिए।
जी।
हर पेशेंट ने आपको अगर कोविड हुआ है तो कोविड पॉजिटिव की रिपोर्ट के बाद 45 डेज़ के बाद आप कभी भी वैक्सीनेट वैक्सीनेशन ले सकते हो। अगर आपको कोविड नहीं हुआ है तो आपको तुरंत सबसे पहले लेना है। गवर्नमेंट ने वैसे भी अभी 18 साल के ऊपर सबको वैक्सीनेशन के लिए अलाउ कर दिया है, तो किसी ने ये नहीं सोचना चाहिए कि वो करेगा तो मैं करूँगा या फिर किसी के राह नहीं देखना चाहिए, खुद हो जाके पहले खुद का वैक्सीनेशन कर, कर लेना चाहिए।
आ, लेकिन एक बात और भी है डॉक्टर साहब कि ये का, कहा जा रहा है कि भाई थर्ड वेव जो है उसका प्रभाव बच्चों पर बहुत ज़्यादा होगा, तो आप, आप कैसा मानते हैं? क्या इसे, इसे भी अनुमान कहा जाए या फिर?
अब देखिए अब अनुमान की बात यह देखिए, जब फर्स्ट वेव थी उसमें एल्डरली लोगों लोग ज़्यादा अफेक्ट हुए, फिफ्टी प्लस सिक्सटी प्लस वाले ज़्यादा अफेक्ट हुए।
अच्छा,
सेकंड वेव में मान लीजिए thirty five thirty to forty five fifty वाले ज़्यादा अफेक्ट हुए, जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं किया था। लेकिन इस तरह से अगर देखा जाए तो जो ओल्ड एज वाले लोग थे जिनको कोविड हुआ था, कोविड तो एक दिन में पता नहीं, जब उनको सिम्टम्स आए तब पता चला, जब उन्होंने चेक किए तब पता चला, तब जाके वो क्वारंटाइन हुए या हॉस्पिटलाइज हुए। उसके पहले तो कोविड लेके वो घर में ही रहते थे, तब उनके नाती पोती सब उनके साथ रहते थे। उसके बाद जब सेकंड वेव में एल्डरली लोगों को, मिडल एज वाले लोगों को हुआ, उन उनका भी सेम है कि बच्चे बच्चे भी उनके साथ रहते थे। जब सिम्टम्स आए, डेवलप हुए, पहली बार बुखार आया, पैरासीटामोल लिए, आराम पड़ा, फिर दो तीन दिन बाद और बुखार आया, फिर आराम नहीं पड़ा, क्यों नहीं पड़ा, उस उसके बाद फिर वो डॉक्टर के पास चेक करने गए, तब पता चला। तो इन्फेक्शन होने से लेके तो पता चलने तक वो लोग घर में ही रहे, तब भी बच्चे उनके साथ में ही थे, माँ बाप के साथ बच्चे थे, दादा दादी के साथ बच्चे थे। अगर होना था तो तभी हो, हो जाना था। अब एग्जैक्ट डेल्टा जो नया ये आया है, डेल्टा प्लस आया है, उसमें उसने बच्चों के लिए क्या खास लाया वो मुझे मालूम नहीं।
डेल्टा प्लस,
तो ये ये कहना कितना, ये बच्चों पे कितना असर करेगा, इस पर तो मैं मेरे तरफ से क्वेश्चन मार्क बताऊंगा,
अच्छा, वो जब आए, जब जब आए तो म, म, मतलब डेल्टा प्लस का संक्रमण जब देखने को मिलेगा तब पता चलेगा।
तब पता चलेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ हो होगा।
अच्छा, एक एक बात है डॉक्टर साहब, ये कहा जा रहा है कि जैसे जो बहुत पहले से किसी क्रोनिक डिसीज से पीड़ित रहे हैं, लेकिन वे कोरोना से संक्रमित हुए और फिर कोरोना से संक्रमण के बाद उनके डिसीज़ में इजाफा हुआ है, जैसे कि कोई डायबिटीज़ में था तो उनका शुगर लेवल और ज़्यादा बढ़ने लगा है, बहुत ज़्यादा वो उसको शुगर को इम्बैलेंस दिखने लगे हैं।
हम्म।
कोई हार्ट की डिसीज़ में थे, कोई ब्लड प्रेशर में थे तो उनका ब्लड प्रेशर और ज़्यादा एबनॉर्मल होने लगा है। क्या आपका ऑब्जर्वेशन ऐसा कहता है या फिर ये पेशेंट की भ्रांतियाँ तो नहीं है?
नहीं, भ्रांतियाँ तो नहीं दिखे। आइडियली अगर देखा जाए तो कोरोना का जो अभी तक के जो दो, दो वेव्स का क्लिनिकल रिसर्च है, कोरोना में बेसिकली दो दो चीज़ें हैं।
हम्म। जी।
सबसे पहले तो ये अफेक्ट करता है लंग्स पे।
हम्म हम्म।
लंग्स जो कि अपना एक ब्रेड की तरह स्पंजी रहना चाहिए, वो स्पंज वो टोस्ट की तरह कड़क कर, कर यानी हार्ड करने की कोशिश में रहता है।
अच्छा।
स्पंजी से लेके ब्रेड से लेके टोस्ट तक, जितना ज़्यादा टोस्टी हुआ उतना ज़्यादा स्कोर ज़्यादा।
हम्म हम्म।
और दूसरा इसका इफेक्ट रहता है अपना ब्लड पे, ब्लड को ये गाढ़ा बनाता है, थिकनेस थिकनेस जो जितना पतला रहना चाहिए उससे वो गाढ़ा बना देता है।
मतलब थिकनेस ले आता है। हम्म हम्म।
तो अब इसमें जो ट्रीटमेंट है, तो ये जो स्पंजी ब्रेड वाला लंग्स टोस्ट में कन्वर्ट ना हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए एक ही मेडिसिन है जिसको बोलते हैं स्टेरॉइड। और स्टेरॉइड का एक साइड इफेक्ट है कि ये बॉडी में का शुगर बढ़ाता है। इसलिए जो नॉन डायबिटिक लोग हैं उनका शुगर ड्यूरिंग हॉस्पिटलाइजेशन ट्रीटमेंट या फिर छुट्टी होने के बाद भी कुछ दिन उनको स्टेरॉइड देना पड़ता है, वो लोगों का डेफिनेटली शुगर लेवल बढ़ा रहेगा।
अच्छा।
जो अच्छा जिनको डायबिटिक नहीं है, बिल्कुल डायबिटिक नहीं है, उनको हॉस्पिटलाइज करने के बाद भी, स्टेरॉइड देने के बाद भी उनके शुगर्स आर एब्सोल्युटली नॉर्मल. कुछ कुछ लोग हैं जो प्री डायबिटिक रहते हैं, जिनका डायग्नोसिस अभी डायग्नोस नहीं हुआ है, डायबिटीज़ अभी डायग्नोस नहीं हुआ है, लेकिन वो डायबिटीज़ के एक स्टेप पहले आगे दो दो चार साल बाद उनको डायबिटीज़ होने वाला है। ऐसे लोगों को थोड़ी दिक्कत हुई कि उनको लगा पहले तो मुझे शुगर नहीं था, अभी ये बीमारी के कारण या मेडिसिन के कारण हुआ है, बट वो थोड़ा भ्रम में है।
अच्छा।
अगर यहाँ उनको कोविड नहीं हुआ रहता तो चार साल बाद उनको डायबिटीज़ दिखाई रहता।
तो
These are pre diabetic patients.
तो इसे इसे कोरोना का प्रभाव माना जाए?
कोरोना का प्रभाव नहीं, उनकी अपने बॉडी का ही रिस्पॉन्स है।
अच्छा आ, एक एक दूसरी बात भी आ, इस दौरान देखने को मिली जो दूसरी वेव में आ, और अभी तक आ, इस बात को आ, देखा जा रहा है कि म्यूकर माइकोसिस जो है, ब्लैक फंगस जो है, ये ब्लैक फंगस लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है।
जी बराबर।
तो आपको क्या लगता है कि आ, कोरोना के बाद किस तरह की सावधानियां हो, या फिर कोरोना संक्रमण में जो लोग हैं उन लोगों ने किस तरह की सावधानियां रखनी चाहिए कि जिससे ये ब्लैक फंगस से बच बच सके?
नहीं देखिए, जो कोरोना की ट्रीटमेंट रिसेंटली ले चुके हैं या अभी भी उनकी ट्रीटमेंट चालू है, उन उन्होंने ये नहीं समझना चाहिए कि मैं अभी हो गया है, मैं रिकवर हो गया हूँ तो मुझे अभी मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है या हैंड वॉश करने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
ये ये भ्रम से निकल जाए। कोरोना होने के बाद आपकी इम्यूनिटी डेवलप होने के बाद भी, क्योंकि स्टेरॉइड चालू रहता है, वैसे भी पेशेंट की इम्यूनिटी कम हो जाती है। एक बार इम्यूनिटी कम हो, हो गई तो सर्दी खांसी से भी कोई कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है, जिसको हम हमारी भाषा में अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन कहते हैं। तो उससे बचने के लिए उन्होंने सभी सावधानियां बरतनी चाहिए।
जी जी जी।
जो जिनको कोरोना नहीं हुआ ऐसे लोगों को लेना चाहिए, वो इनके लिए भी सेम है, कोई अलग नहीं है कि ये कोई अलग पेशेंट नहीं है।
नहीं, लेकिन यदि कोरोना के संक्रमण में है कोई तो उनको ये कैसे पता चल सकता है? क्या कोई ऐसा सिम्टम्स होता है कि जिससे ये पता चले कि उनको वो म्यूकर माइकोसिस जो है उसका बैक्टीरिया उनकी बॉडी में प्रवेश कर चुका है?
नहीं, ऐसा तो कोई ये नहीं है, लेकिन शुरुआत शुरुआत में थोड़ा सा माइल्ड टू मॉडरेट स्टेज में थोड़ा सा लक्षण रहते हैं, जैसे बार बार सर्दी होना, आंखों के नीचे या नाक के बाजू में थोड़ा सा यहाँ स्वेलिंग स्वेलिंग आना, वहाँ पे पेन होना, इस तरह के माइल्ड सिम्टम्स रहते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
जैसे ये थोड़ा सा भी लगे तो तुरंत डॉक्टर के साथ कंसल्ट कर ले। घर में कुछ आदत रहती है हमारे इंडियंस लोगों की, थोड़ा सा दर्द है, थोड़ी सी सूजन है, फार्मेसी से गोली लिए खा लिए, वैसा ना करें।
अच्छा, मतलब इस इस दौरान इस तरह का काम ना करें और उसको नज, और और उसे नज़रअंदाज भी ना करें।
हाँ, और छोटा सा भी कुछ तक, तकलीफ होती है दुखत नज़रअंदाज ना करें, और जैसे भी थोड़ी सी भी तकलीफ होती है पहले अपने डॉक्टर को दिखाएं और इसका इसके बारे में क्या है उसका निराकरण करें।
हम्म हम्म। अच्छा, आपको एक जो इस इस दौरान ये भी ऑब्जर्वेशन में रहा है कि जो लोग कोरोना संक्रमण के बाद उसमें से कोविड नाइन्टीन से बाहर निकले, लेकिन घर पर पहुंचने के बाद वे कार्डियक अरेस्ट में फंस गए।
हम्म।
ऐसे ऐसे भी ऐसे भी बहुत सारे केसेस देखने में आए हैं।
हाँ, कुछ
आपको क्या लगता है कि क्या कोरोना के कारण ये स्थिति बनी या फिर ये स्थिति बनती चली गई?
नहीं, ये that is one of the complication of corona.
हम्म
जैसे जो मैंने इसके पहले भी कहा है कि सात दिन की ट्रीटमेंट लेने के बाद छोड़ देते हैं ट्रीटमेंट, क्योंकि मैंने आपको जो सेकंड पॉइंट बताया था खून गाढ़ा करने वाला, कोरोना में खून गाढ़ा होता है, इसके लिए जो डेढ़ से दो महीना एक सिंपल अपने डिस्प्रिन या इकोस्प्रिन वाली गोली कंटिन्यू डेढ़ से दो महीना लेना पड़ता है, जो कि खून को पतला रखने की कोशिश करती है, ज़्यादा से ज़्यादा पतला रखती है।
जी। हाँ।
जिन ऐसे पाया गया है रिसर्च में कि जो लोगों ने ट्रीटमेंट कंटिन्यू नहीं की, सात दिन दस दिन के बाद बंद कर दी, उनका वो गाढ़ापन बढ़ता गया और वो गाढ़ापन बढ़ने के कारण हार्ट अटैक ही नहीं, किसी को ब्रेन अटैक हुआ है, किसी को पल्मोनरी एम्बोलिज्म हुआ है, ब्रेन में इन्फार्क्ट हुए हैं, पाँव में जैसे डीवीटी बोलते हैं, डीप वेन थ्रोम्बोसिस, ये सभी कॉम्प्लिकेशन होते हैं।
हम्म हम्म।
ये सभी कॉम्प्लिकेशंस ब्लड गाढ़ा गाढ़ा होने के कारण के कॉम्प्लिकेशंस हैं और ये होते हैं क्योंकि वो ट्रीटमेंट रेगुलर और कंटिन्यू नहीं करते हैं। ऐसे लोगों में ज़्यादा पाया गया है।
अच्छा, तो ब- इसके लिए क्या कोई उनको लक्षण मिलता है कभी ब- इस तरह का कोई अटैक आने से पहले?
अटैक तो अटैक आने के पहले मीडियम जैसे अगर ब्रेन अटैक आना हो हो तो बीच बीच में थोड़ा बहुत सर दर्द होना, जी मचलाहट, उल्टिया उल्टी सामान लगना, अगर पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो जिसको अपन लंग अटैक कहते हैं तो उसमें सांस लेने में थोड़ी बहुत दिक्कत होना, कार्डियक एम आई अगर है, हार्ट अटैक अगर आता है तो पसीना छूटना, तो ये जो सभी जो लक्षण हैं इन सब लक्षणों को नज़रअंदाज ना करें।
जी।
जैसे ही लक्षण शुरुआत होते हैं पटा पहले से अपने डॉक्टर के पास एकदम से जाए, उसका इन्वेस्टिगेट करे, क्या करे, कहीं वो उसी के कारण तो नहीं है, वो कंफर्म करे। अगर नहीं है तो फिर रिलैक्स रहे, घर में खुद का वैद्य ना बने, घर का वैद्य।
अच्छा अच्छा, स्वयं ही स्वयं का वैद्य ना बने, स्वयं ही स्वयं के डॉक्टर ना बने।
हाँ, यस यस राइट,
अच्छा, वह- मतलब इस इस बात के प्रति थोड़े सचेत रहें।
बिल्कुल सचेत रहे।
अ, एक ब- बात और भी, हमारे ये वक्त पूरा होता जा रहा है डॉक्टर साहब, चलते चलते आपसे एक बात और जानना चाहेंगे कि यदि मान लीजिए कि कोई अ, इस समय लॉन्ग कोविड की ब- स- इस पूरी ब- प्रक्रिया से गुजर रहा हो और अ, उसे ब- कोई सिम्टम्स तो नहीं मिल रहे हो, तो वो अपने आप को कैसे पहचाने?
बराबर।
अगर वो कोविड से निकल कोविड से निकल गया है लेकिन उसको थोड़ी थोड़ी कभी सिर दर्द हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, अ, कभी वीकनेस फील हो रहा है, कभी एकदम से चक्कर आ रहा है, अगर ऐस, ऐसा एक क्षण के लिए अगर वो कर रहा है तो आपको क्या लगता है कि ये कितने दिनों तक रहने की संभावना है?
ऐसे अगर छोटे मोटे लक्षण अगर रहते हैं तो उसने फिर ज़्यादा फ्रिक्वेंटली फॉलोअप में रहना चाहिए डॉक्टरों के साथ। जैसे हॉस्पिटल से छुट्टी हो जाती है, आपको डॉक्टर दस दिन की पंद्रह दिन की दवा देते हैं, तो फिर पंद्रह दिन की राह नहीं देखते हुए बीच बीच में आप सात सात हफ्ते हफ्ते भर में डॉक्टरों को दिखाएं।
हम्म।
अगर डॉक्टर बोलते हैं कि नहीं आपको अगर ये कुछ लक्षण है तो ये एक आधी जाँच करा ले, तो उसके लिए आगे पीछे नहीं देखे, कर तुरंत करा ले और मन में से शंका पूरी तरह से निकाल ले कि वो ज़्यादा प्रॉब्लम होने, that is जो बोलते हैं prevention is better than cure, थोड़े से लक्षण में उस जांच करा ले और वो आने वाली बीमारी को अभी प्रिवेंट कर ले।
जी जी जी। आ, अब चलते चलते एक आपसे एक छोटा सा संदेश लेना चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए, जो दर्शक इस समय आपको देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं, उन दर्शकों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? आ, कोरोना के साए में पूरी दुनिया है इस समय।
तो मैं मेरे तरफ से तो यही कहना चाहूँगा, अभी भी सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें, वैक्सीन ले, मास्क पहने, हैंड वॉश करें, हैंड सैनिटाइज करें।
चलिए, बहुत धन्यवाद आपका। आ, Take care, health is wealth. हम बातचीत कर रहे थे Dr. Khushal Narnavare से। डॉक्टर कुशल ये doctor Ambedkar homeopathic medical association की ओर से कई कैंप्स लगाते हैं, चिकित्सा जो परीक्षण, जांच और चिकित्सा के शिविर है, वो उन शिविरों का आयोजन करते हैं। डॉक्टर साहब का अपना एक क्लिनिक भी नागपुर में चलता है, शिम्फला, शिम्फली क्लिनिक के नाम से, और एक दूसरा क्लिनिक भी चलता है डॉक्टर साहब का, और ये ये क्लिनिक चलता है शीतल पॉलीक्लिनिक के नाम से। ये नागपुर के बेलतरोडी रोड पर चलता है। और डॉक्टर साहब का अपना जो एक्सपीरियंस है इस पूरी वेव में और ये संक्रमण के काल में पूरे डेढ़ साल का वक्त जो बीता है, उन्होंने उन लोगों के साथ अपना वक्त बिताया है जहां पर संक्रमण बहुत ज़्यादा रहा और जहां लोगों के पास में बहुत अच्छी व्यवस्थाएं नहीं रही, तो वहीं पर Dr. Khushal Narnavare काम करते रहे। डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ आए और हमसे ये बातचीत की, इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ, प्रोग्राम आगे भी जारी है।